आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की पुरानी आदत है कि वो बिना सोचे किसी भी नेता पर आरोप लगा देते हैं। हालांकि बाद में उन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। अन्ना आंदोलन के बाद राजनीति में एंट्री के वक्त Kejriwal ने Congress के नेताओं को भ्रष्ट बताकर उन पर कई आरोप लगाए थे। तब Kejriwal एक लिस्ट लेकर घूमते थे और कहते थे कि देखिए जी, ये सत्ता में बैठे नेताओं के खिलाफ भ्रष्टाचार की लिस्ट है। लेकिन सत्ता में आते ही Kejriwal ने ऐसी पलटी मारी कि आज आपको वोट देने वाले लोग भी हैरान होंगे। Kejriwal के पार्टी के दो बड़े नेता भ्रष्टाचार के आरोप में जेल पहुंच गए। वहीं दूसरी तरफ जिस Congress के नेताओं को Kejriwal भ्रष्ट बता रहे थे, आज उसी Congress के साथ हाथ मिलाने के लिए Kejriwal बेचैन है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि Kejriwal की कथनी और करनी में कितना फर्क है। वहीं अब केंद्र की सत्ता में BJP है, इसलिए Kejriwal PM Modi को निशाना बना रहे हैं। हालांकि PM Modi से पंगा लेना Kejriwal को भारी पड़ता जा रहा है और इस बार Kejriwal बुरी तरीके से फंस गए हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, बताते हैं आपको इस खबर में कि कैसे Kejriwal एंड कंपनी की बढ़ गई है मुसीबत। वहीं इस खबर में बात करेंगे बिहार में BJP नेताओं पर हुए लाठी चार्ज के बाद क्या ट्विस्ट आया है। तो देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। दिल्ली आज के समय में बाढ़ जैसे हालातों से गुजर रही है। सीएम Kejriwal कह रहे हैं कि इस समय राजनीति ना करें, दिल्ली को मुसीबत से निकालने के लिए प्रयास करें। लेकिन सीएम Kejriwal अपने नेता मंत्री को ये समझा नहीं पाए। जब प्रशासन के साथ सरकार बाढ़ का जायजा लेने निकले थे, उसी बीच सरकार के मंत्री राजनीति करने से बाज नहीं आए, जिसके बाद Kejriwal साहब के सामने असहज होने वाली स्थिति बन गई। इसके साथ ही केंद्र सरकार ने भी दिया है Kejriwal एंड कंपनी को करारा जवाब, जिसके बाद आम आदमी पार्टी बैकफुट पर आ गई है। दरअसल एक तरफ जहां दिल्ली बाढ़ से हलकान है, तो दूसरी तरफ ऐसे मौके पर भी केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच टकराव सामने आ रहा है। दिल्ली में बाढ़ की स्थिति को देखते हुए एलजी वीके सक्सेना, मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और मंत्री सौरभ भारद्वाज एक साथ हालात का जायजा लेने निकले थे, लेकिन कुछ ही मिनटों बाद मतभेद भी सामने आ गया और Kejriwal के मंत्री को पड़ गए लेने के देने। दरअसल सीएम Kejriwal और मीडिया के मौजूदगी में सौरभ भारद्वाज ने एलजी से अफसरों की शिकायत की। जवाब में एलजी सक्सेना ने उन्हें टीम वर्क के साथ काम करने और अभी ब्लेम गेम ना करने की नसीहत दी। बता दें कि तीनों ने मीडिया से बातचीत की। इस दौरान दिल्ली के एलजी ने कहा कि यमुना का पानी आईटीओ की तरफ जा रहा है, गेट नंबर 12 में ब्रीच हुआ है। सेना, एनडीआरएफ, सिंचाई और बाढ़ नियंत्रण विभाग और दिल्ली जल बोर्ड की टीम काम कर रही है।
युद्ध स्तर पर काम हो रहा है, कुछ घंटे में सकारात्मक नतीजा मिल सकता है। एलजी ने बताया कि PM Modi ने भी फोन करके दिल्ली के हालात का जायजा लिया है। वहीं एलजी मरम्मत के लिए उठाए जा रहे कदमों को गिना रहे थे, तभी Kejriwal के बगल में खड़े मंत्री सौरभ भारद्वाज ने कहा, सर एक निवेदन है छोटा सा, रात को भी मैंने कई अफसरों से अपील की कि एनडीआरएफ को बुलाइए, लेकिन वे माने नहीं। अब आई है एनडीआरएफ, thank you है, लेकिन रात को आ जाती तो बेहतर होता। अश्विनी जी को मैंने कहा, ग्रुप में कहा, सीएम साहब भी थे उसमें, थोड़ी सी मदद हो जाती सर। इसी के जवाब में एलजी ने Kejriwal के मंत्री को नसीहत देते हुए कहा कि ये समय नहीं है कि हम किसी पर ब्लेम करें, टीम वर्क करने की ज़रूरत है। कहने के लिए मैं भी बहुत कुछ कह सकता हूं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है। हमें इस वक्त देखना है कि हमारे लोगों को अभी कोई तकलीफ ना हो, जो समस्या हमारे सामने है उसका समाधान निकाले। वहीं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Nityanand Rai ने दिल्ली में बाढ़ के मुद्दे पर दिल्ली सरकार को राजनीति नहीं करने की हिदायत दी है। एनडीआरएफ के डिप्लॉयमेंट के मुद्दे पर सौरभ भारद्वाज के आरोप को गृह राज्य मंत्री ने नकार दिया है और कहा है कि आरोप पूरी तरह से झूठ है। Nityanand Rai ने एक चैनल से बातचीत में दावा किया है कि 13 तारीख की रात 10 बजे तक एनडीआरएफ की 15 टीम, जो सिचुएशन के लिहाज से पर्याप्त संख्या थी, उसको दिल्ली में लगा दिया गया था। तो देखा आपने कैसे दिल्ली के एलजी और केंद्र सरकार ने Kejriwal एंड कंपनी की राजनीति को कर दिया है एक्सपोज।
एक कहावत है कि आगे आगे करने से सारे काम गड़बड़ हो जाते हैं, लेकिन सीएम Kejriwal और उनके सैनिकों को समझाए तो समझाए कौन, सब एक से बढ़कर एक हैं। लेकिन अब आपके धुरंधर अपने मुखिया के साथ ऐसे फंस गए कि राजनीतिक करियर पर बात बनाई। दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal और आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh मानहानि के मामले में फंस गए हैं। दोनों की सदस्यता जा सकती है। इन दोनों को 13 जुलाई को अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में पेश होना था, लेकिन दिल्ली में बाढ़ के हालात के चलते दोनों नेता कोर्ट में पेश नहीं हो सके। दोनों की ओर से सुनवाई की तारीख आगे बढ़ाने का निवेदन किया गया था, जिसे कोर्ट ने मंजूर कर लिया और अगली तारीख 26 जुलाई तय कर दी। दोनों नेताओं पर पीएम Narendra Modi की डिग्री से जुड़े एक मामले में गुजरात विश्वविद्यालय ने मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया है। मामले में 7 जून को सुनवाई हो चुकी है। तब कोर्ट ने 13 जुलाई को दोनों नेताओं को पेश होने का निर्देश दिया था। इस मामले में हाईकोर्ट ने Kejriwal पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया था, जिसके बाद से ही इस मुद्दे पर Kejriwal BJP के निशाने पर हैं। वहीं अब Modi की डिग्री मामले में कोर्ट जिस तरह से एक्शन में है, उससे Kejriwal और Sanjay Singh की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। हाल ही में Congress नेता Rahul Gandhi को मानहानि मामले में सजा मिली है और इसके चलते उनकी सांसदी जा चुकी है। वहीं Kejriwal और Sanjay Singh के खिलाफ भी एक खतरा मंडरा रहा है। अभी कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई है और कोर्ट तय करेगी कि मानहानि का मामला चलेगा या नहीं।
अगर कोर्ट मानहानि का मामला चलाने की मंजूरी देती है, तब Kejriwal और Sanjay Singh की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इसके बाद दोनों तरफ से बहस चलेगी और फिर इसके बाद कोर्ट का फैसला आ जाएगा। और अगर Kejriwal और संजय दोषी करार दिए जाते हैं तो कोर्ट उनके खिलाफ सजा सुनाएगी। वहीं कोर्ट की तरफ से आरोपी को माफी मांगने के लिए भी बोला जाता है। दोषी पाए जाने की स्थिति में अगर Kejriwal बिना शर्त माफी मांग लेते हैं तो संभव है कि दोषी होने के बावजूद उन्हें बरी कर दिया जाए, क्योंकि Rahul Gandhi को भी कोर्ट ने माफी मांगने के लिए कहा था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, जिसके बाद उन्हें सजा मिली। हालांकि ये पूरी तरह से कोर्ट पर निर्भर करता है। आपको बता दें कि Kejriwal पहले भी BJP के नेताओं से माफी मांग कर सजा से बच चुके हैं। अगर कोर्ट दो साल या इससे अधिक की सजा सुनाती है तब Kejriwal और Sanjay Singh की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। ऐसी स्थिति में Kejriwal को विधानसभा और Sanjay Singh को राज्यसभा की सदस्यता से हाथ धोना पड़ सकता है। तो देखा आपने कैसे Modi से पंगा लेने के चक्कर में Kejriwal और Sanjay Singh की मुसीबत बढ़ गई है। Kejriwal और Sanjay Singh ने सोचा नहीं होगा कि उनके लिए ऐसी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। में एक कहावत है कि जब खुद में ही कमी होती है तो लोग दूसरे पर ही सवाल खड़े करने लगते हैं। शायद यही हाल दिल्ली के सीएम Kejriwal साहब का भी है, जो पहले कुछ और कहते हैं और अब उनकी कुव्यवस्था की पोल खुल जाती है तो हाय तौबा मचा देते हैं। यमुना को साफ करने का दावा करने वाले Kejriwal साहब यमुना के पानी को भी नियंत्रित करने में नाकाम रहे। दिल्ली को अमेरिका का ख्वाब देने वाले Kejriwal साहब यमुना के बढ़े जल स्तर पर दूसरे राज्य की सरकारों पर दोषारोपण कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी दिल्ली में बाढ़ के लिए BJP शासित हरियाणा को जिम्मेदार ठहरा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ BJP भी पलटवार करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal को आईना दिखाने का काम कर रही है। और इस बार भी Kejriwal और उनके नेताओं को मिल गया है करारा जवाब। क्या है खबर, बताते हैं आपको। बाढ़ को लेकर दिल्ली और हरियाणा सरकार आमने सामने आ गई है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal के द्वारा केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को लिखे लेटर का हरियाणा ने जवाब दे दिया। इस लेटर में कहा गया था कि हथनी कुंड एक बैराज है, डैम नहीं है, इसीलिए पानी छोड़ने की मात्रा को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। रिटायर्ड आईएएस और हरियाणा के मुख्यमंत्री के सलाहकार देवेंद्र सिंह ने कहा कि यमुना नदी के जलस्तर बढ़ने को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal आधारहीन और तथ्यों से परे बात कर रहे हैं। हथनी कुंड बैराज से अधिक मात्रा में पानी छोड़े जाने से यमुना का जलस्तर बढ़ने के उनके आरोप पूरी तरह से भ्रामक हैं। देवेंद्र सिंह ने बताया कि वास्तविकता यह है कि हथनी कुंड पर बनी संरचना एक बैराज है जो कि केवल पानी को डाइवर्ट रेगुलेट करने के लिए बनी है। पानी को सीमित मात्रा में केवल किसी बांध से संचालित किया जा सकता है, बैराज से नहीं। यहाँ ये भी बताना जरूरी है कि केंद्रीय जल आयोग के दिशा निर्देशों के अनुसार जो पानी हथनी कुंड बैराज की सुरक्षा के लिए यमुना नदी में छोड़ा जा रहा है, ये पानी हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में हुई ज्यादा बारिश का पानी है। सीएम के सिंचाई सलाहकार ने बताया कि इस पानी के कारण हरियाणा के यमुनानगर, करनाल, पानीपत और सोनीपत में भूमि कटाव और जलभराव हुआ है, जिससे राज्य को भारी जानमाल का नुकसान झेलना पड़ा।
यदि सीमित मात्रा में पानी छोड़ने का कोई प्रावधान होता तो वो हरियाणा राज्य के हित में ही होता। सीडब्ल्यूसी के दिशा निर्देशों के अनुसार इसमें एक लाख क्यूसेक से ज्यादा मात्रा में पानी आने पर पानी स्वतः यमुना नदी में चला जाता है। अगर बैराज में आए पानी को रोकने का प्रयास किया जाए तो ये बैराज के सभी गेटों को क्षतिग्रस्त कर सकता है और ये पानी भयंकर बाढ़ में तब्दील होकर हरियाणा और दिल्ली में भारी तबाही मचा सकता है।
विपक्ष BJP के साथ तुलनात्मक होकर हमेशा से ये कहते हुए आया है कि BJP लोकतंत्र को खत्म कर रही है। Congress नेता Rahul Gandhi विदेश जाकर भारत के महान लोकतंत्र पर सवाल उठाते हैं, लेकिन विपक्ष की कथनी और करनी में बहुत फर्क है। बिहार में राजद नेताओं के ट्वीट ने महागठबंधन के घटक दलों का असली चेहरा सामने लाकर खड़ा कर दिया है और BJP को मिल गया है विपक्ष को एक्सपोज करने का मौका। क्या है खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल बिहार के पटना में BJP कार्यकर्ताओं पर हुए लाठीचार्ज के बाद नीतीश सरकार के मंत्री जितेंद्र कुमार राय का एक पोस्ट का स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है। इस वायरल पोस्ट में उन्होंने डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav के पुराने फोटो के साथ लिखा है कि हिसाब बराबर हुआ। वहीं BJP ने इस पर पलटवार करते हुए हमला बोला है और कहा है कि मंत्री ने ये पोस्ट डिलीट कर दिया है। BJP के प्रदेश प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा है कि पटना पुलिस का BJP कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज बदले की कार्रवाई थी। BJP नेता निखिल आनंद ने कहा कि मंत्री जितेंद्र राय ने अपना पोस्ट डिलीट क्यों किया, इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। BJP प्रवक्ता निखिल आनंद द्वारा शेयर किए गए पोस्ट के स्क्रीनशॉट में RJD कोटे से मंत्री जितेंद्र कुमार राय द्वारा लिखा गया है कि वो एक दिन था, ऐसी ही घटना हुई थी, हम लोगों को लाठी से पीटा गया था। Tejashwi Yadav ने कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो पलटवार करेंगे, आज हिसाब बराबर किया गया। इस पोस्ट के साथ मंत्री जितेंद्र कुमार द्वारा तेजस्वी की पुलिस वैन में बैठे हुए तस्वीर भी शेयर की गई थी। निखिल आनंद ने अपने ट्वीट में मंत्री की फेसबुक पोस्ट का लिंक भी शेयर किया है। हालांकि उस पर क्लिक करने के बाद डिलीट किए जाने का मैसेज नजर आ रहा है। वहीं BJP प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि बिहार सरकार के मंत्री जितेंद्र कुमार राय ने सार्वजनिक फेसबुक पोस्ट में कहा कि BJP कार्यकर्ताओं पर पुलिसिया जुल्म और BJP नेता विजय सिंह की हत्या बदले की कार्रवाई है। इसके बाद उन्होंने ये पोस्ट डिलीट कर दिया। बता दें कि जितेंद्र राय महागठबंधन सरकार में RJD कोटे से कला, संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री हैं। पटना में गुरुवार को BJP की विधानसभा मार्च के दौरान हुए लाठीचार्ज पर सियासत चरम पर है। लाठीचार्ज को लेकर BJP लगातार महागठबंधन की सरकार को घेर रही है। वहीं इस बीच महागठबंधन सरकार के मंत्री के वायरल पोस्ट से बवाल और बढ़ गया है।
PM Modi की पढ़ाई लिखाई पर सवाल उठाने वाले लोगों को लगता है अब करारा जवाब मिल गया है। PM Modi की डिग्री को लेकर कुर्ता फाड़ राजनीति करने वाले लोगों के लिए ऐसी बुरी खबर आई है, उनके लिए जवाब देना मुश्किल हो गया। PM Modi की डिग्री पर सवाल उठाने वालों को पीएम की एक पुरानी साथी ने जवाब देकर इन लोगों का मुंह बंद कर दिया और कहा कि अधिक ना बोलो। क्या है खबर बताते हैं आपको। पीएम Narendra Modi की एमए की डिग्री को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal ने आरटीआई दाखिल की थी। यही नहीं, ये मामला हाईकोर्ट तक भी पहुंचा था, जिसमें उसने केंद्रीय सूचना आयोग के उस आदेश को खारिज कर दिया था जिसके तहत गुजरात यूनिवर्सिटी से PM Modi की डिग्री दिखाने को कहा गया था। ये याचिका गुजरात यूनिवर्सिटी ने दायर की थी। इस मामले में Kejriwal पर अदालत ने पच्चीस हजार का फाइन भी लगाया था। PM Modi की डिग्री पर सवाल उठाने वालों को अब वरिष्ठ पत्रकार शीला भट्ट ने अपने एक इंटरव्यू में जवाब दिया था। दशकों का पत्रकारिता का अनुभव रखने वाली शीला भट्ट ने एएनआई से बातचीत में कहा कि Narendra Modi से मैं पहली बार 1981 में तब मिली थी जब वो एमए पार्ट टू में थे। उनके मेंटर थे प्रोफेसर प्रवीण सेठ और उनकी पत्नी थी सुरभि। तब Narendra Modi अक्सर उनके पास आते थे और मैं भी जाती थी। पीएम Narendra Modi की एक क्लासमेट को भी मैं जानती हूँ, जिनसे मैंने फोन पर बात की थी। ये तब की बात है जब उनकी डिग्री को लेकर Kejriwal समेत कई लोगों ने सवाल उठाया था। तब मैंने कहा था कि आप सामने आइए, लेकिन उन्होंने कहा था कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करना चाहती। शीला भट्ट ने कहा कि तब पीएम Narendra Modi बहुत पढ़ाई लिखाई करते थे और तब की बहुत सी यादें हैं जिन्हें मैं अभी साझा नहीं करना चाहती। उन्होंने कहा कि PM Modi और Amit Shah को आपको थोड़ा अलग हटकर देखना होगा। इंडिया के जितने भी मुद्दे हैं ये उनकी ग्रिप में थे, लेकिन इंतजार किया और अब हल कर रहे हैं। आपको ऐसा कौन सा पीएम मिलेगा जो 1981 से 2001 तक हर साल दिवाली पर देश के किसी न किसी जिले में अकेले ही घूमने जाते थे। तब वो किसी से संपर्क में नहीं होते थे और देश को समझने के लिए पाँच दिन के लिए निकलते थे। वरिष्ठ पत्रकार ने कहा, 2001 तक तो Modi के पास कोई घर भी नहीं था। मैं Modi के गुजरात पहुंचने पर हसमुख भाई जैसे पांच में से छह लोगों से पूछती थी कि क्या उनका बैग आपके यहाँ है। इसका मतलब होता था कि क्या Narendra Modi आए हुए हैं। शीला भट्ट ने कहा कि PM Modi जब से पैदा हुए हैं तब से ही ऐसे हैं, वो मुश्किलों में रास्ते निकालते आए हैं। तो देखा आपने PM Modi की डिग्री पर सवाल उठाने वाले Kejriwal, Sanjay Singh और उनकी पार्टी के नेताओं को वरिष्ठ पत्रकार ने करारा जवाब दिया।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।